हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Katra kit के जीवन चक्र के बारे में, रेड हैरी कैटरपिलर, जो कि इसका वैज्ञानिक नाम एम सेक्टामुरी, इसका गण लेपिडोप्टेरा, कुल आर्किडिडी होता है। Katra kit का सामान्य परिचय। Katra kit के वयस्क फतिंगे मोटे शरीर वाले, जिसे स्थूलकाय हम कहते हैं, वह सामान्यतया मध्यम आकार के काले बिंदुओं से घिरे सफ़ेद पंख, जिनमें आगे वाले पंख के बाहरी किनारे वक्ष का कुछ भाग एवं उदर सिंदूरी लाल रंग का होता है। पूर्ण रूप से विकसित इल्ली 40 से 50 मिलीमीटर लंबी होती है। Katra kit का पूरा शरीर लाल भूरे रंग के बालों से ढका होता है, इस कारण इसे रेड हैरी कैटरपिलर भी कहते हैं। पोषक पौधे। Katra kit खरीफ में पैदा होने वाली लगभग सभी फसलों को नुकसान पहुंचाता है, जिनमें विशेष रूप से मक्का, मूंगफली, बाजरा, ज्वार, ग्वार, तुअर दाल, तिल आदि को अधिक हानि पहुंचाता है। यह कीट पत्तियों तथा पौधों के मुलायम भागों को खाकर नष्ट कर देती है, जिससे हमें अधिक से अधिक नुकसान पहुंचता है। Katra kit का जीवन चक्र, लाइफ साइकिल, जो कि बहुत ही सरल होता है। कातरा के पतंगे वर्षा ऋतु में अच्छी भारी वर्षा के बाद ज़मीन से रात के समय बाहर निकलते हैं। बाहर निकलकर ये पतंगे शलभ प्रकाश स्रोतों की ओर आकर्षित होते हैं, जैसा कि हम बारिश के दिनों में अक्सर देखते हैं। वयस्क मादा फतिंगा मैथुन के कुछ घंटों बाद ही हल्के पीले रंग के अंडे देती है। ये अंडे पत्तियों की निचली सतह पर समूह में दिए जाते हैं। ये अंडे सामान्यतः पोस्त के बीजों के समान दिखाई देते हैं, अर्थात जो अफीम के बीज होते हैं उसके समान दिखाई देते हैं। इन अंडों से चार से पाँच दिन में शिशु सुंडी, जिसे हम लार्वा कहते हैं, यह Katra kit की प्रथम अवस्था है जिसमें लार्वा का जन्म होता है, लार्वा कहा जाता है। बाहर निकल आती हैं, जो आरंभ में समूह में पत्तियों को खाती है। इसके पश्चात वह अलग-अलग रूप में अलग-अलग होकर पत्तियों को नुकसान पहुंचाती है। सुंडी लार्वा अपनी त्वचा का निर्मोचन लगभग छः बार करती है।
यह लार्वा लगभग 15 से 25 दिन में पूर्ण रूप से विकसित हो जाती है तथा प्यूपा में परिवर्तित हो जाती है। प्यूपा में परिवर्तित होने से पूर्व भारी संख्या में खेतों से निकलकर आसपास की परती भूमि में मेड़ों, झाड़ियों तथा पेड़ों आदि के नीचे जाकर 10 से 30 सेंटीमीटर की गहराई पर कोशावस्था में बदलती है। यह प्यूपा आगामी वर्षा ऋतु तक 9 से 10 माह भूमि के अंदर पड़े रहते हैं। प्यूपा लार्वा से जो तीसरी अवस्था आती है वह कहलाती है प्यूपा, जिसमें कीट वयस्क होने लगते हैं। इस कीट की वर्ष में सामान्यतः एक पीढ़ी व कभी-कभी अधिक पीढ़ियाँ भी पाई जाती हैं। इसमें एक शब्द आया कोशावस्था। कोशावस्था कीटों की एक वह अवस्था होती है जिसमें वह ज़मीन के अंदर लगभग तीन से चार दिन पड़े रहते हैं और पूर्ण रूप से विकसित होकर बाहर निकलते हैं। प्रबंधन। रासायनिक प्रबंधन हेतु खेतों में लार्वा के निकलते ही फसलों पर मेलाथियान 0.5 प्रतिशत या क्यूनोलफॉस 1.5 प्रतिशत चूर्ण का 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से भुरकाव करना चाहिए या फिर क्यूनोलफॉस 25 ईसी 1.25 लीटर को 250 से 500 लीटर पानी में घोल का छिड़काव कर नियंत्रण किया जा सकता है। खेतों में कातरे का प्रकोप होते ही खेतों के चारों ओर नालियाँ खोदकर मेलाथियान या क्यूनोलफॉस से नाली को उपचारित कर देना चाहिए। नाली को उपचारित करने से एक खेत से दूसरे खेत की ओर गमन करने वाले सुंडी नाली में गिरकर नष्ट हो जाएँगे। इससे कातरे का प्रकोप कम हो सकता है।